गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम आपको पढ़ाएँगे sunahari dhoop का पार्ट चौबीस, gulab ne kaha। हम्म, पार्ट तेईस आप लोगों का नहीं आएगा। इससे पहले आपको जो स्प्लिट ऑफ सिलेबस भेजा है उसमें पार्ट तेईस आपका एग्ज़ाम में नहीं आएगा, है ना। तो जो जो आपके जो जो पार्ट दिए गए हैं वही एग्ज़ाम में आएँगे, है ना। पीटी थ्री के, पीटी टू वाल, टू का कोर्स और एस ए टू का कोर्स आपका इसमें आएगा। तो आपको पार्ट तेईस नहीं, ट्वेंटी थ्री नहीं आएगा। इसकी रीडिंग करते हैं पहले हम, उसके बाद क्वेश्चन आंसर करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे। लट्टू बंदर बहुत शरारती था। जब देखो कुछ ना कुछ गड़बड़ करता रहता था। कभी किसी की पूंछ खींचकर भाग जाता तो कभी खी खी कर दूसरों का मजाक उड़ाता। लट्टू की माँ उसे रोज़ समझाती, पर वह नहीं मानता। एक दिन लट्टू ने गुलाब का एक पौधा देखा। बड़े बड़े लाल लाल गुलाब लट्टू को वे बहुत सुंदर लगे। लट्टू ने एक गुलाब को तोड़ने के लिए हाथ बढ़ाया। उसे अचानक किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। लट्टू ने ध्यान से, ध्यान से देखा, पर वहाँ कोई नहीं था। तभी लट्टू की नज़र उसी गुलाब पर पड़ी। गुलाब के गालों पर दो मोटे मोटे आँसू लुढ़क आए। लट्टू ने हैरान होकर पूछा, तुम क्यों रो रहे हो? तुम मुझे मत तोड़ो, यह पौधा मेरा घर है, मुझे यहीं रहना अच्छा लगता है। मैं तुम्हें भीनी भीनी खुशबू खुशबू दूंगा। उस खुशबू से तुम्हारा तन मन हमेशा खुश रहेगा, gulab ne kaha। Gulab की मासूमियत देख लट्टू का लट्टू मान गया। उसने फूल पत्तियों को कभी ना तोड़ने की कसम खाई। कितनी अच्छी कहानी है ना। हम लोग सब बच्चे लोग, आप लोग सब तोड़ लेते हैं ना फूल। फूलों को पौधों पर ही लगे रहना देना चाहिए, है ना। जब पौधों में लगे लगे वो खुशबू भी देते हैं, सुंदर भी लगते हैं, है ना। हम लोग फूल तोड़ लेते हैं, देखो कितना सुंदर लग रहे हैं, हैं हम लोग तोड़ लेते हैं और थोड़ी देर में खेल खाल के फेंक देते हैं तोड़ ताड़ के। ऐसे नहीं करना चाहिए, है ना। <coughs> इस तरह से ये पाठ हमारा पूरा हुआ। बहुत अच्छी कहानी है ना। अब हम इसका एक्सरसाइज करेंगे। इसकी सबसे पहले सही उस उत्तर पर सही का निशान लगाओ। लट्टू कैसा बंदर था? शरारती और भोला भाला। अभी हमने पढ़ा है ना, लट्टू कैसा बंदर था? लट्टू बंदर बहुत शरारती था। शरारती मतलब शैतान, है ना। आप लोग भी है ना, हाँ, आप ही लोगों की तरह था, शैतान था, शरारती था। तो शरारती पर निशान लगाएंगे हम, शरारती, इसमें यहाँ राइट का निशान लगाएंगे। बड़े बड़े लाल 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 क्या क्या, क्या थे? बड़े बड़े लाल लाल क्या थे? आम, गुलाब के फूल। क्या थे? गुलाब के फूल थे ना। तो यहाँ पर गुलाब के फूल पर निशान लगाएंगे।
यह पौधा मेरा घर है, यह किसने कहा? gulab ने, लट्टू ने। किसने कहा था? gulab ने कहा था। जब लट्टू तोड़ने लगा तो gulab ने कहा कि यह पौधा मेरा घर है, आप मुझे मत तोड़ो। ठीक है ना? किसी भी बच्चे को अपने घर से अलग करते हैं तो बच्चा रोता है ना, उसी तरह लट ये gulab भी रोने लगा और उसने लौट लट्टू से कहा कि आप मेरा, मुझे मेरे घर से अलग मत करो, ये पौधा मेरा घर है, इसे आप मुझे मत तोड़ो, है ना। तो पहले में आया शरारती, दूसरे में आया gulab के फूल और तीसरे में आया gulab ने। ठीक है ना, ये हो गया आपका सही विकल्प। ठीक, अब है प्रश्नों के उत्तर लिखो। एक दिन लट्टू ने क्या देखा? है? एक दिन लट्टू ने क्या देखा? देखते हैं क्या हुआ। एक दिन लट्टू ने gulab का एक पौधा देखा। ठीक है ना, तो क्या आया? एक दिन लट्टू ने gulab का एक पौधा देखा। यहाँ लिखेंगे, एक दिन लट्टू ने gulab का एक पौधा देखा। ठीक है, दूसरा है लट्टू को क्या सुनाई दिया? फिर देखेंगे क्या सुनाई दिया था, इसमें से देखना पड़ेगा ना इसके उत्तर। एक दिन किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। क्या हुआ? दूसरा प्रश्न क्या है? लट्टू को क्या सुनाई दिया? अचानक लट्टू को किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। दूसरा प्रश्न का उत्तर हुआ, अचानक लट्टू को किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। ठीक है, लट्टू ने gulab से क्या पूछा? लट्टू ने gulab से क्या पूछा? इसका क्या होगा? लट्टू ने हैरान होकर पूछा, लट्टू ने gulab से पूछा तुम क्यों रो रहे हो? लिखा है ना ये, ये लिखा, हैरान होकर पूछा तुम क्यों रो रहे हो? तो क्या होगा? लट्टू ने gulab से पूछा तुम क्यों रो रहे हो? ठीक है, gulab ने लट्टू को क्या उत्तर दिया? जब gulab ने जब लट्टू ने gulab से पूछा तुम क्यों रो रहे हो, तो चौथ, चौथा प्रश्न है, gulab ने लट्टू को क्या उत्तर दिया? gulab ने बहुत बड़ा उत्तर है इसका तो। तुम मुझे मत तोड़ो। gulab ने लट्टू को क्या, तुम क्यों gulab ने लट्टू को क्या उत्तर दिया? gulab ने लट्टू को उत्तर दिया कि तुम मुझे मत तोड़ो, यह पौधा मेरा घर है। इतना सही लिख पाओगे, इसमें तो बहुत बड़ा हो जाएगा नहीं तो। तो आप लोग इतना ही लिखेंगे कि gulab ने लट्टू को उत्तर दिया कि तुम मुझे मत तोड़ो, यह पौधा मेरा घर है। है, नहीं तो बहुत बड़ा भी हो जाएगा। मुझे यहीं रहना अच्छा लगता है, मैं तुम्हें भीनी भीनी खुशबू दूँगा, उस खुशबू से तुम्हारा तन मन हमेशा खुश रहेगा, gulab ने कहा। तो आप लोग केवल इतना से लिख लेंगे कि gulab ने लट्टू को उत्तर दिया कि तुम मुझे मत तोड़ो, यह पौधा मेरा घर है। ठीक है, तो ये हो गया आपका उत्तर चौथा। हाँ, तो पहले का उत्तर क्या हुआ? एक दिन लट्टू ने क्या देखा? एक दिन लट्टू ने एक gulab का पौधा देखा। लट्टू को क्या सुनाई दिया? लट्टू को किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। लट्टू ने gulab से क्या पूछा? लट्टू ने gulab gulab से पूछा कि तुम क्यों रो रहे हो? gulab ने लट्टू को क्या उत्तर दिया? gulab ने लट्टू को उत्तर दिया कि तुम मुझे मत तोड़ो, यह मेरा, यह पौधा मेरा घर है। जब gulab ने पूछा ना कि तुम क्यों रो रहे हो, तो उसने कहा कि तुम मुझे मत तोड़ो, यह पौधा मेरा घर है। ये उत्तर दिया। ठीक है ना, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन आंसर हो गया और सही पर सही, सही का निशान लगाना सही उत्तर पर। तो विकल्प भी हो गए, क्वेश्चन आंसर भी हो गए। अब तीसरा क्वेश्चन वो है आपका, अगर आपकी माँ भी आपको शरारत करने के लिए मना करे तो आप क्या करोगे? सोचकर सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाओ। तीन उत्तर दे, चार उत्तर दे रखे हैं। यदि आपकी मम्मी लोग आपको शरारत करने के लिए मना करती हैं तो आप क्या करेंगे? शरारत करना बंद कर देंगे, थोड़ी शरारत करते रहेंगे, माँ से छिपकर शरारत करेंगे, माँ की बात नहीं मानेंगे। क्या करेंगे बताइए? हम्म, जो अच्छे बच्चे होंगे वो तो शरारत करना बंद कर देंगे, है ना? और जो गंदे बच्चे होंगे, वो जो थोड़े गंदे होंगे वो थोड़ी थोड़ी शरारत करते रहेंगे, जो बहुत गंदे होंगे वो छुपकर शरारत करेंगे, और जो बिल्कुल ही बहुत ही ज़्यादा गंदे होंगे वो माँ की बात नहीं मानेंगे। तो सबसे अच्छा क्या काम होगा? शरारत करना बंद कर देंगे, है ना? तो हम भी उम्मीद करते हैं आप लोग भी यही करेंगे कि जब मम्मी आपकी रोकेंगे शैतानी मत करो तो आप लोग भी शैतानी करना बंद कर देंगे, है ना? ठीक, ये हो गया आपका थर्ड नंबर, अब है रिक्त स्थान भरो, मतलब खाली स्थान भरना है। लट्टू एक था, क्या था? लट्टू एक शरारती बंदर था। ये रहा देखो, लट्टू बंदर बहुत शरारती था, या फिर लट्टू एक बंदर लिख सकते हैं या एक शरारती बंदर भी लिख सकते हैं। लट्टू एक शरारती बंदर था या बंदर था, ऐसे भी लिख सकते हैं। गुलाब रंग का था, कैसे रंग का था? लाल रंग का। गुलाब लाल रंग का था, ठीक है। तीसरा है लट्टू की उसे समझाती, लट्टू की उसे समझाती, कौन समझाती? लट्टू की माँ उसे, माँ उसे रोज समझाती। ये देखो, लट्टू की माँ उसे रोज समझाती। सबकी मम्मी लोग समझाती हैं अपने बच्चों को जो गलत काम करते हैं, तो सबकी मम्मियाँ समझाती हैं ना। तो लट्टू की माँ भी, लट्टू की माँ उसे समझाती। हम्म, सबकी मम्मियाँ समझाती हैं अपने बच्चों को गलत काम करने से रोकने के लिए, है ना। गुलाब हमें, गुलाब हमें देता है, क्या देता है? भीनी भीनी खुशबू देता है, है ना, खुशबू देता है। गुलाब हमें खुशबू देता है, ये लिख लेंगे आप लोग। भीनी भीनी खुशबू देता है भी लिख सकते हैं, या गुलाब हमें खुशबू देता है। तो पहला हुआ लट्टू एक शरारती बंदर था। दूसरा, गुलाब लाल रंग का था। तीसरा, लट्टू की माँ उसे समझाती। चौथा, गुलाब हमें खुशबू देता है या भीनी भीनी खुशबू देता है। ठीक है, ये हो गया आपका पाठ पूरा। ठीक है ना। तो अब आपको होमवर्क क्या करना है, होमवर्क हमने करा ही दिया है, आपको इसको सुंदर सुंदर राइटिंग में ही लिखना है। पहले तो ये, पहले सबसे पहले आप लोग रीडिंग करेंगे, है ना। रीडिंग करेंगे वह ध्यान से, ये ध्यान से रीडिंग कर लेंगे ना, तो आपको अपने आप क्वेश्चन आंसर याद हो जाएँगे। तो बहुत ध्यान से इसकी रीडिंग करेंगे, पाठ की पूरे की रीडिंग करेंगे, है ना। उसके बाद ये क्वेश्चन सबसे पहले सही का निशान लगाएँगे, है ना। तो जब आप रीडिंग कर लेंगे तो आपको सब सब समझ में आ जाएगा। सबसे पहले ही लिखा है लट्टू एक शरारती बंदर था, तो लट्टू कैसा बंदर था? शरारती। बड़े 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 लाल लाल क्या थे?
लाल लाल आम तो नहीं होते, क्या होते हैं? गुलाब के फूल। हम्म यह पौधा मेरा घर है, ये किसने कहा था? gulab ने कहा था, है ना। रीडिंग कर लेंगे तो, और ये क्वेश्चन के आंसर भी मिल जाएंगे आपको। एक दिन लट्टू ने क्या देखा? एक दिन लट्टू ने एक गुलाब, गुलाब का पौधा देखा। लट्टू को क्या सुनाई दिया? उसमें, उसमें उसको गुलाब के पौधे में से गुलाब किसी नहीं, उसको गुलाब के पौधे में से कि, या उस बाग में किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी, है ना। लट्टू ने gulab से क्या पूछा? उसने देखा कि एक गुलाब का पेड़ है, वो गुलाब का फूल है, पौधे में फूल लगा हुआ है, वो उसके ऊपर दो आंसू लगे हुए हैं। तो लट्टू ने gulab से क्या पूछा? आंसू काहे कब, आंसू क्यों आते हैं? जब कोई रोता है। तो लट्टू ने gulab से पूछा कि आप, तुम क्यों रो रहे हो, है ना। gulab ने लट्टू को क्या उत्तर दिया? gulab ने लट्टू को उत्तर दिया कि आप मुझे यहाँ से मत तोड़ो, ये तो मेरा घर है। किसी भी बच्चे को घर से अलग करते हैं तो बच्चा दुखी होता है ना। जब कोई बच्चे को किडनैप करके ले जाता है तो बच्चा परेशान हो जाता है ना। तो इसी तरह से ये हम लोग गुलाब को उसके पौधे से तोड़ के उसके घर से अलग कर देते हैं ना, इसलिए ये नहीं करना चाहिए। तो ये, ये क्वेश्चन आंसर आपके हो गए। ये सही का निशान हो गया, यहाँ पर सही गलत का निशान, सही का निशान केवल सब, मतलब ये दो दे रखे उनमें से एक सही है तो वो सही निशान लगाना है। दूसरे क्वेश्चन आंसर हो गए आपके। इनको जब आप बहुत ध्यान से पढ़ लेंगे तो क्वेश्चन आंसर साथ साथ में याद हो जाएंगे, है ना। उसके बाद ये, ये, ये तो आपकी इच्छा है, कुछ भी ये आप कर सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा बच्चा जो होगा वो क्या करेगा? शरारत करना बंद कर देगा, ठीक है ना। और फिर एक है ये खाली स्थान भरना है। खाली स्थान, लट्टू एक बंदर था, शरारती बंदर था या बंदर था भी कह लिख सकते हैं। गुलाब लाल रंग का था, लट्टू की माँ उसे समझाती, गुलाब हमें खुशबू देता है, है ना। इस तरह से ये आपका पाठ, आपका ये पूरा हो गया है ना। तो इसकी बहुत ध्यान से रीडिंग भी करना है, इसको साथ साथ में लर्न भी करना है, क्योंकि नेक्स्ट मंथ आपके एग्ज़ाम है, फाइनल एग्ज़ाम, और आपको पीटी टू का वा-, पीटी टू वाला भी कोर्स लेना है साथ में, है ना। पीटी टू के जितने पार्ट हैं उनमें से कुछ तो कट कर दिए गए हैं ना, आपके उसमें सिलेबस में दिए हैं। तो पीटी टू से लेकर के और ऐसे टू, ये लास्ट के दो, दो आपके सिलेबस में हैं, तो इनको आपको लर्न करना। तो पुराना भी लर्न करते जाना जो पीटी टू वाला कोर्स है, और साथ में ये भी लर्न करते जाना, ओके। तो ये आपका आज का पाठ पूरा हुआ है ना। अब आप इसके साथ में सुंदर और सुंदर सुंदर राइटिंग है ना, अपने राइटिंग में मात्राओं की गलतियां भी नहीं करना है और सुंदर सुंदर लिखना है। Okay, good day.